यॉरोपीय देश मौल्दोवा में जारी यॉरोपीय देशों की बैच्छा की दुरान यॉक्रेण के राश्चुपती जेलिंस्की नेटो पर ही भड़क गए यॉरोपीय देश मौल्दोवा में मौजूद यॉरोप के 40 देशों के राश्च्ट्रिय ध्यक्षों के सामने जेलिंस्की नेटो से यॉक्रेण की सदस्ता पर जल्द फैसला लेने की अपील की इसके अलावा उन्होंने ये आरोप भी लगाया कि EU यानि कि यॉरोपीयन यूनियन ने भी उन्हें अब तक संग्ठन में शामिल करने पर कोई पैसला नहीं लिया जबकि यॉक्रेण ने जंग की शुरुआत में ही EU में शामिल होने की अर्जी दे दी थी कि हवाई हमलों का डर सता रहा है क्योंकि दो दिन पहले मौस्को पर सबसे बड़ा ड्रोन अटैक हुआ था जिसने रूस में खलबली मचा दी यही नहीं यूक्रेण ने रूस के बलगरत में भी भारी गोला बारी की करlier का माश्तना पर रूस के में जावागा किया कि फूरवी उकरेण पर कभजे के लिए नई रणala की तैयार कि इसके तहआद रूस ने यूकरेण की सेना पर कहड़ाने के पूरवी उक्रेण के कई लांकों में बारूदी सुरंगों का जाल बिछा दिया ताकि जंग के मैदान में जलिंस्की की फौज को चारों खाने चित किया जा सके बश्चिमी मीडिया का दावा है कि पिछले कई महीनों से रूस की सेना पूरवी यूकरेन के डौनबास इलाके पर कबजे के लिए जंग लड़ रही है और इस वक्त एक ब्रेकिंग नीज रूस से जो मिल रही है वो आपको बता दे रूस के कर्स इलाके में यूकरेन ने जोडार जोन आटैक तिया है रूस का दावा ये है कि उसने यूकरेन के जोन हमले को नकाम कर दिया है बबात कर दिया विच रूस ने पश्चिमी देशों पर यूक्रेन में नसन्हार करवाने का आरोप लगाया पश्चिमी देशों पर ये बड़ा आरोप रूस के विदेश मंत्री ने लगाया जेलन्स्की की मदद कर यूकरेण में नरसंहार करवा रहे है क्योंकि जेलेंस्की की सेना अपने दम पर रूस की सेना से नहीं लड़ सकती लेकिन पश्चिमी देशों से मिली मदद से जेलेंस्की की सेना जंग में डटी हुई है